हेलो फ्रेंड, मैं यहाँ पर अभिषेक शर्मा आपका technical classes में स्वागत कर रहा हूँ और आज मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आपके IC ENGINE की। ये मेरा फर्स्ट यूनिट का थर्ड लास्ट पार्ट है जिसको अपन बोलते हैं पार्ट सी। इससे पहले मैं कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर चुका हूँ जो कि है मेरे पार्ट वन टू पार्ट ट्वेल्व तक। यहाँ पे ये यूनिट फर्स्ट का लास्ट पार्ट होने वाला है, दिस इज़ पार्ट सिक्स। इसके बाद यूनिट वन कंप्लीट हो जाएगी IC ENGINE की। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ आप वहाँ जाके देख सकते हैं। ये एन के की सीरीज़ चल रही है, ये राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ही आपका सिलेबस आता है। अगर आपको IC ENGINE के लास्ट ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो क्या है, कैसे हैं, न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करते हैं, तो आप अगर ये पूरी प्लेलिस्ट देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा एग्जाम के अंदर। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात कर रहा हूँ। इस क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर अगर आप नोटिस करेंगे तो अच्छा क्वेश्चन है, पार्ट सी के अंदर आया तो मतलब बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा। तो यहाँ पे बताया कि a four stroke petrol engine having following specification. तो क्या स्पेसिफिकेशन है? नंबर ऑफ सिलेंडर फोर, मतलब कि फोर नंबर ऑफ सिलेंडर दिया है। बोर मतलब उसका डायमीटर वन वन जीरो एम एम दिया है। स्ट्रोक लेंथ जो आपको दिया वन थर्टी एम एम दी है। इंजन की स्पीड दी है two two five zero R P M. Brake power दिया है thirty six kilo watt. Fuel consumption दिया है आपको टेन पॉइंट फाइव के जी पर आवर। आगे उन्होंने यहाँ पे दिया है कि कुछ ऑरिफिस मीटर की यहाँ पे कुछ चीज़ें दी हैं। तो यहाँ पे उन्होंने जो बॉक्स है उसका ऑरिफिस का डायमीटर दिया है सेवेंटी फाइव, जहाँ से आपका फ्यूल आता है। कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज zero point six zero point six दिया है। Calorific value of the fuel दिया है forty two thousand kilo joule per K G. फिर उन्होंने बताया कि during the performance test following the data were observed, pressure across the orifice it is 4.1 centimeter of water, atmospheric temperature 15 degree centigrade and pressure 10135 bar. तो कैलकुलेट करना है अपन को। First thing first is a brake thermal efficiency, बहुत बार भी कैलकुलेट कर चुके हैं पहले। Brake mean effective pressure, volumetric efficiency. तो क्वेश्चन के अंदर अपन आ जाते हैं यहाँ पे। तो जो अपन को गिवन डेटा दिया था वो मैंने यहाँ पे लिखना शुरू किया कि नंबर ऑफ सिलेंडर दिए थे फोर, बोर दिया था, लेंथ ऑफ स्ट्रोक दी थी, उसको मीटर में चेंज करते जा रहा हूँ, स्पीड दी थी two two five zero, brake power दी थी मुझे B P is thirty six kilo watt, fuel consumption दिया था मेरे को M dot F is ten point five kilo joule का के जी पर आवर। तो मैंने आवर्स को चेंज किया सेकंड में, तो आपको पता है कि one hour is equal thirty six hundred seconds. तो यहाँ पे मैंने इसको चेंज कर लिया। तो आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि कितना निकल के आया है मेरे पास।
Two point nine one six six into ten to power minus three K G per second. Air box orifice diameter जो उस मैंने बताया था एयर एयर बॉक्स का जो आपको ऑरिफिस दिया है जहाँ से फ्यूल आता है अंदर, क्योंकि ऐसा इंजन है, सेवेंटी फाइव एम जिसको मैंने मीटर में चेंज किया zero point zero seven five metre. C D coefficient of discharge zero point six दिया था। Calorific value of the fuel दिया थी forty two thousand K G per kilo joule per K G. उसके बाद प्रेशर ड्रॉप जो दिया था वो दिया था four point one centimetre of water, इसको मीटर में चेंज करके अपन प्रेशर ड्रॉप निकाल देंगे रो जी एस से। टेम्परेचर एटमॉस्फेयर का दिया है fifteen degree centigrade, that's means kelvin में चेंज करूँगा तो टू सेवेंटी थ्री प्लस कर दिया उसके अंदर two eighty eight kelvin. Pressure in bar one point zero one three five bar, इसको मैंने किलो आ, मतलब पास्कल में चेंज किया तो टेन टू पावर फाइव हुआ, उसको किलो पास्कल में चेंज कर दिया तो टेन टू पावर थ्री वहाँ से चला गया तो टेन टू पावर टू रह गया। तो सबसे पहली चीज़ जो आती है वो है मेरी ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी। तो सीधे सीधे फॉर्मूला होता है ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी का कि brake power over the M dot F into C. Brake power मुझे थर्टी सिक्स किलो वाट दी थी, एम डॉट एफ मैंने टेन पॉइंट फाइव निकाला था और उसके बाद मैंने उसको सेकंड में चेंज कर दिया था two point nine one six six into ten to power minus three kilo joule per second आया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे कैलोरीफिक वैल्यू निकल लगा दी। तो यहाँ से मुझे पता पड़ा कि brake thermal efficiency is twenty nine point three eight percent. अगर आप कैलकुलेशन करके देखिएगा ये सही आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा ये बिल्कुल सही है, कैलकुलेशन इज़ राइट. इसके बाद आया ब्रेक मीन इफेक्टिव प्रेशर। तो ब्रेक मीन इफेक्टिव प्रेशर जब ही निकल सकता है जबकि मुझे पता हो कि brake power क्या है। तो यहाँ पे मुझे पता है brake power का फॉर्मूला होता है, मैं उसी तरीके से बताऊँगा जैसे मैंने पहले सिखाया है। Pressure of the mean brake power, L is the length of stroke, A is the area of the bore, N is the number of R P M. K यहाँ पे आपको बताया था कि अगर फोर स्ट्रोक होता है तो के की वैल्यू आपकी हाफ हो जाती है और अगर टू स्ट्रोक होता है तो के की वैल्यू वन हो जाती है। N is the number of cylinder, ten by six इसको चेंज किया है यहाँ पे उसको बार में बनाने के लिए। थर्टी सिक्स मैंने लगा दिया, फोर मेरे पास नंबर सिलेंडर थे, पी मीन ब्रेक प्रेशर मुझे निकालना था, लेंथ ऑफ बोर मुझे ज़ीरो पॉइंट वन थ्री दी थी, एरिया मैंने nine point five zero three three into ten to the power minus three pi by four T square से निकाला, डी की value one one zero M M थी तो ज़ीरो पॉइंट वन वन मैंने उसको मीटर में चेंज कर लिया। एन की वैल्यू टू टू फाइव जीरो दी थी मेरे को, यहाँ पे वन बाई टू इन्होंने इसलिए लगाया क्योंकि फोर स्ट्रोक है, टेन मेरे फॉर्मूले में ही आता है और सिक्स नीचे दिया हुआ है। तो जब मैंने इसको सॉल्व किया तो आप अगर नोटिस करेंगे यहाँ पे कि P mean brake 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 power वो निकला मेरे पास three point eight eight five three bar.
इसके बाद जो इस, इस क्वेश्चन का जो मेन पार्ट है, जो कि पार्ट सी है, जो कि थोड़ा टफ बोल सकते हो आप, क्योंकि इसका लिंक आपका फ्लूइड मैकेनिक्स से है। तो उन्होंने बोला कि वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बता दीजिए। तो volumetric efficiency volume of air in inhaled, मतलब कितनी कितनी एयर की वॉल्यूम को अपन इनहेल कर रहे हैं, मतलब इंजन के अंदर कितनी वैल्यू सक की जा रही है और कितना स्वेप्ट वॉल्यूम के अंदर आ रहा है। तो स्वेप्ट वॉल्यूम तो आप इजीली निकाल सकते हो, pi by four D square into L. बात आती है आपकी वॉल्यूम कितना सक किया जा रहा है। तो air inhaled per second C D, ये सी अल्फा लिखा हुआ है, सी डी होना चाहिए था, coefficient of discharge, under root two del P into rho air. तो यहाँ पे क्या किया कि डेल पी की वैल्यू 4.1 सेंटीमीटर दी थी, सेंटीमीटर लिखा है, सी एम कर दिया उन्होंने यहाँ पे, सेंटीमीटर ऑफ द हाइड्रो मतलब वाटर। तो इन्होंने चेंज किया इसको रोजी एच में कन्वर्ट कर लिया यहाँ पे। आगे आ जाइए। तो यहाँ से उसको उन्होंने क्या किया, डेल प्रेशर को सेंटीमीटर से न्यूटन पर एम एम स्क्वायर पास्कल में चेंज कर लिया। और आपको भी पता होगा कि P बराबर रो जी एच होता है, और यहाँ पे जो P है वो डेल P है। तो यहाँ पे सॉरी जो यहाँ पे जो डेल P दिया है वो H है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, आप सम, समझ जाएंगे। P बराबर रो जी एच, एच आपको दिया है यहाँ पे, तो P की वैल्यू मुझे निकालनी है। P की वैल्यू 1009.81, H की वैल्यू 4.1 सेंटीमीटर, तो डिवाइडेड बाई 100। तो ये देखेंगे आप, ये आ गई यहाँ पे निकल के। तो 1000 thousand into nine point eight one, four point one into hundred, तो यहाँ से निकल के आया 402.21। ये फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर एक आपका हाइड्रोस्टैटिक का फॉर्मूला होता है। इसके बाद डेंसिटी ऑफ एयर अगर आप निकालना चाहो तो निकालना, तो डायरेक्ट आपको वैल्यू पता होना चाहिए 1.24 के जी पर मीटर की ये एयर की डेंसिटी होती है। तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ निकाल ली। अगर आपको नहीं पता था तो आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते थे, P V is equal M R T, M की वैल्यू 1। तो नाउ एयर इनहेल्ड मैंने वैल्यू लगाई 0.6 एरिया ऑफ ऑरिफिस, जो कि डायमीटर दिया था आपको, under root two del P into rho of air. यहाँ से मुझे पता पड़ गया कि 0.08324 के जी पर सेकेंड एयर को वो इनहेल्ड करते हैं, मतलब कि क्या करते हैं, सक्शन करते हैं। स्वेप्ट वॉल्यूम मैंने अभी आपको बताया था pi by four D square into L होता है। तो यहाँ पे उन्होंने pi by four D square into L निकाला एक सिलेंडर के लिए, चार के लिए मल्टीप्लाई 4 हो जाएगा, और जिस आर पी एम के लिए है तो उसको मेरे को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ से जो मेरी एफिशिएंसी, जो यहाँ से मेरा जो वॉल्यूम निकलेगा वो निकल के आया 0.0927 मीटर क्यूब पर सेकेंड। तो मुझे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी निकालनी थी, तो air inhaled over swept volume, तो air inhaled is 0.08324 over 0.0927। तो यहाँ से मेरे को क्या निकल के आ गया, 89.80 मेरी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी थी कि जितना अपन एयर को सक करते हैं उसका 90% ही सिलेंडर के अंदर जा पाता है, 10% वेस्ट हो जाता है।
तो ये क्वेश्चन था, अगर आपको अच्छा लगी हो वीडियो तो प्लीज़ आप ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ जिनको आर टी ओ एग्जामिनेशन या U P T U examination यानी कि ए के टी यू के अंदर अगर इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है IC ENGINE की, तो प्लीज़ आप यहाँ से रेफ़र कर सकते हैं इन सब चीज़ों को। Thank you for watching guys, thank you, thank you so much.